जैसी कुष्णा मारी चैल मां आप सवनू हार्दिक स्वागच्छे आपने उत्सव पर के वार तेवारे विवित प्रकार नी मिठाई गरे बनावताज होईये छे तो आजे वैशाक सुथ पुनमना रोज तिथी प्रमाणे मारो चौतरिस्मो जन्म दिवस छे तो आज स्पेशल ओकेशन ने सेलिबरेट करवा माटे आजे आपने देशी गुलाब नी फ्लेवर युक्त पोचो अने स्वादिष्ट कच्छी गुलाब पाक बनावी सु अने गुलाब पाक परफेक्ट बने तेनी बद्दीश टिप्स आ वीडियो मा जानी सु तो त्याने स्कीप करावी ना एंड सुधी अवश जो जो सव प्रथम कड़ाई मा बे टेबल स्पून गी लई त्याने दीमी आज पर गरम करी सु गी हुफारू गरम थाए इटले तेमा वन्थर्ड कप रवो उमेरी त्याने गीनी साथे मिक्स करी रवा नी कचास दूर थाए औने ते फूली ने हरवो बने त्यान सुधी पांती साथ मिनिट माटे त्याने दीमी आज पर शेकी लेई सु रवा ना बदले तमे सोजी नो पन उप्योग करी शको छो जेम शीरो बनावती वक्ते आपने शेक ताओ येशे तेज रीते तेमा थी थोड़ी सुगंदावे त्या सुधी तेने शेक वानो शे कोई पन मिठाई बनावती वक्ते जाडा तेल्यावाडी कडाईनो जूप्योग करवो जेथी ते बिलकुल चौटे नही रवो शेकावानी सुगंदावे इटले गैस बन करी तेने एक वासन मा काड़ी लईशू हवे चासनी बनावा माटे कडाई मा थ्री फोर्थ कप इटले के पोणो कप खांड लई तेमा पोणो कप पाणी उमेरीशू अने मध्यम थी ते जाँच पर खांड सर्खी ते ओगले अने चासनी उकडवा लागे त्या सुधी 5 मीट माटे तैने थावे थावडे सतत हलावता रहिशू आ मिठाई बनावती वक्ते आपने चासनी नो ताल चेक करवानी जरूर न थी फक्त तेमा उब्रो आवे त्या सुधी स्याने गरम करवानी छे खांड अने पाणी बन्देनु माप सर्खू राकू काणके मिठाई मा आपने रवानो पन उप्योग करे शे इटले ते पन थोड़ा प्रमाण मा पाणी एब्जोर्ब करे शे आर इतनो चास्री मा उब्रो आवे पछी तेमा मेजरिंग कप ना मा प्रमाणे एक कप अने वजन प्रमाणे 200 ग्राम क्रम्बल करे लो दूद्नो माळो मावो उमेरी शू अने मावा ना बिलकुल पन गाठाना पड़े अने ते चास्री साथे सर्खो एकरस थाए त्या आर इतनो रबड़ी जेवी कंसिस्टनसी नुँ मिश्टन थाए त्या सुधी तेने हलावता रेवू मैं पांच नंग देशी गुलाब नी पांदरी अलग करी त्याने पाणी थी दोई अने कातर वड़े समारी दियती ते तेमा उमेरी शू गुलाब पाक माँ फ्रेश देशी गुलाब नो उप्योग करवा मावे तो त्यानो रंग अने फ्लेवर खुब सरस आवे शे जो तमारी पासे फ्रेश गुलाब हाजल ना होए तो तमे ड्राय रोस पेटल्स एटले के गुलाब नी सुकी पांदरी पण उमेरी शको छो अने ते पंड ना उमेरी होए तो तमे एक टेबल स्पून जेटलू गुलकंद उमेरी ने पण आज रिते गुलाब पाक बनावी शको छो एक थी 2 मिनिट सुधी मिक्स कर्या बाद मिश्रण थोड़ू खद-खदवा लागे एटले तेमा आपने जे रवो गीमा शेकीने राख्यो छे ते तेमा उमेरी सु गुलाब पाक मां रवो बाइंडिंग मांटे उमेर वामा आवेशे परन्तु जो तमारे फराडी गुलाब पाक बनावो होए तो रवाना बदले वनफोर्थ कब जेटलो काजुनों भुको पण उमेरी शको छो रवो मेर्या पची एक थी बे मिनिट माज मिश्राण नी कंसिस्ट्रांसी दिमे दिमे गट थवा लागसे हजू पन मिश्राण कडाई माथी छुटू पडवा लागे त्या शुदी तेने कूक करी सु छेलले तेमा फ्लेवर माटे वनफोर्थ टीस्पून इलाईजी पावडरों मेरी, मिक्स करी, गैस बंद करी तेने पांच मिनिट माटे रूम टेम्प्रेचर पर ठंडू थवा देशू मिश्राण नौस्टेकू गरम होए त्यारेज तेने चौकी माँ ठारवू जो बहु गरम-गरम असे अने ठारवा जसो, तो गुलाब पाकने जामवा माँ गणू लांबो समय लाख से हवे में एक चौकी माँ ओडी कोब एक पेपर पाथी ने राक्यू शे, जेती तेने गीथी ग्रिस करवानी जरू न थी जो तमारी पासे आर इतनू पेपर न होई, तो कोई पन उंडी थाडी के प्लेट ने गीथी ग्रिस करवानी लाई शको छो मिश्टान नवश्टे कू गरम रहे, इटले तेने चौकी माँ काडी इक्वल लेवल माँ सेट करी शू आ सीवाई पन फ्रेश देशी गुलाब नो उप्योक करी ने बिजी गणी बदी मिठाई में चैनल पर पोस्ट करी शे, जैना प्लेईलिस नी लिंक उपर आई बटन पर अने डिस्क्रिप्शन बोक्स मा आपी शे हवे गुलाब पाक ने वधू आकर्शक बनाव माटे तैना उपर समारेली गुलाब नी पांदली थी गानिश करी शू पची चमची वड़े तैने हडवा आते प्रेस करी, रूम टेंपरेचर पर चारती पांच कल्लाक माटे सेट थवा माटे मुकी शू अत्यारे वातार माँ गर्मी नू प्रमाण वधू होवा थी, तैने सेट थवा माँ थोड़ो समय वधू लाग से, तमे तैने एक थी बैक अल्लाक माटे फ्रीज मा पण मुकी शको शो गुलाब पाक सरको जामे, एटले तैने चौकी माथी पेपर सहीत बारकाडी, चप्पा वडे तैना एक सरका चोरस पीस करी सू आ गुलाब पाक माँ आपने दूदना मावानों उप्योग कर्यो शे, एटले तैने बैथी त्रण दिवस सुधी रूम टेंपरेचर पर, अने दस्ती बार दिवस सुधी रेफ्रिजरेटर माँ स्टोर करी शकाई शे रवानों उप्योग कर्यो हुआ थी, तमे शी ठाकोल जीने अंसकडी नी सामगरी तरीके भोग तरी शको शो तो देशी गुलाब नी फ्लेवर युक्त एकदम पोचो औने स्वादिश्ट, कच्छी गुलाब पाक बनिने तैयार छे, तैने सर्विंग प्लेट माँ सहु करी शू तो तमे पण आ मिठाई गरे जरू बनाव जो, वीडियो पसंद आवी होए तो तैने लाइक औने शेर करवानू ना बुलशो, औने चैनल पर पहली वाराव्या हो तो आवी ट्रेडिशनल औने उप्योगी रेसिपीज ना वीडियो जोवा माटे तैने सब्सक्राइब करी बाजू माँ पेला बैल आइकोन पर क्लिक कर जो फरी मलिशू एक नवी रेसिपी साथे धन्यवाद